नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Abhyas online class में। मैं हूं कृष्णा और हम मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं SI का old question paper, जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उसको लाया हूं। जो question paper लाया हूं वो है दोस्तों 2011 का। 2011 में जो Sub inspector का क्वेश्चन हुआ था उसका ये मैं question paper लाया हूँ, उसका है सेट बी। दोस्तों ये पैटर्न के हिसाब से जो है जीएस का पहला क्वेश्चन है, लेकिन अभी जो वर्तमान में जो क्वेश्चन होगा पेपर होगा 2018 में, तो ये उसका जीएस टू के नाम से ये पेपर होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं कि इसका सिलेबस में पहले क्या क्या है, कितना क्वेश्चन आएगा और क्या क्या इसमें होगा। तो पहले इसमें देख लेते हैं कि इसमें जो है कुल कुल मिला के इसमें सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा और अधिकतम जो अंक है उसके लिए आपको मिलेगा तीन सौ अंक मिलेगा और सब के मिला के आपको टाइम मिलेगा दो घंटा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटे का समय मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं। अगर दोस्तों मेरे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप डेली देख सकें। दोस्तों मैं डेली का Current Affairs का वीडियो भी अपलोड करता हूं जिसे आप देख सकते हो और अपना ज्ञान बढ़ा सकते हो, ताकि आपका करंट का क्वेश्चन एक भी ना छूटे, इसलिए मैं डेली का करंट का वीडियो लाता हूं। तो इसमें दोस्तों इसमें एक प्रश्न क्या क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, राजनैतिक दलों को मान्यता कौन देता है? तो राजनैतिक दलों को मान्यता कौन देता है? चुनाव आयोग। दोस्तों नया कैंडिडेट जो आने वाला है उसका नामांकन फॉर्म कहाँ जमा होता है? चुनाव आयोग में। और चुनाव आयोग में वही निर्धारित करता है कि ये कौन सा दल का है, चुनाव चिन्ह कौन आवंटित करता है, केवल चुनाव आयोग ही ये सब करता है। और चुनाव का मतगणना सब सारी जानकारी राजनीतिक दलों का वो सब कौन करता है? चुनाव आयोग करता है। अगला प्रश्न है, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति कार्यपाल कार्यकाल पर रिक्त हो तो उसके स्थान पे कर्तव्यों का निष्पादन कौन करता है? तो उसके जगह का जो कार्यों का निष्पादन करता है तो वो है भारत के मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश कौन? तो इसका सी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों वर्तमान में अभी जो मुख्य न्यायाधीश कौन है? दीपक मिश्रा है, दीपक मिश्रा। तो इसके बाद अभी वर्तमान में अभी वो उसका पदभार अभी रिटायर होंगे, उसके बाद वो कौन? रंजन गोगोई जो हैं वो इनका पदभार संभालेंगे। तो तीसरा प्रश्न देख लेते हैं, तंबाकू धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इसमें क्योंकि इसमें शामिल होता है। क्या इसमें शामिल होता है? बहुत सरल क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें निकोटीन पाया जाता है जो एक प्रकार का क्या है, हानिकारक पदार्थ है। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं, कच्चे तेल में गैसोलीन निम्न प्रक्रिया द्वारा प्राप्त होती है। तो दोस्तों कच्चे तेल से गैसोलीन निकालने की जो प्रक्रिया है वो क्या है? भिन्नात्मक आसवन। आसवन विधि द्वारा क्या किया जाता है? कच्चे तेल से गैसोलीन को प्राप्त किया जाता है। इसमें अगला प्रश्न देख लेते हैं पांचवा, बिजली बल्ब के अंदर कौन सी गैस होती है? तो बिजली बिल बिजली बल्ब है उसके अंदर जो हाँ गैस पाई जाती है वो है नाइट्रोजन। इसमें से एक और क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों कि जो बल्ब रहता है, बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो किसका बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट होता है वो टंगस्टन धातु का बना होता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है दोस्तों। इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स है जो गणित से संबंधित है। तो गणित का संबंधित है आप देख सकते हो दोस्तों, क्योंकि मैं ये जीएस का पार्ट है तो केवल जीएस से संबंधित ही क्वेश्चन को इसमें बताऊंगा। तो इसमें सॉल्व करने का थोड़ा सा तरीका बता देता हूँ। इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है 600 के तीन बटे चार भाग का साठ प्रतिशत क्या होगा। तो इसमें के लिखा है तो क्या हो जाएगा, तो के मतलब क्या होता है गुणा, तो 600 के तीन बटे चार, तो 600 के मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पास आप गुणा लगा के इसको हल कर सकते हो और उसका छः साठ प्रतिशत आप आसानी से निकाल सकते हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वह भी गणित का ही क्वेश्चन है। आठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से भाग रहे चोर को पीछा जो है पुलिसकर्मी दस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कर रहा है। तो यदि चोर पुलिसकर्मी से सौ मीटर आगे है तो पुलिसकर्मी चोर को कितने देर में पकड़ लेगा। दोस्तों ये उसी तरह का है जैसे नाव और धारा के जो क्वेश्चन है उसी टॉपिक से रिलेटेड है। तो ये सब क्वेश्चन मैं जीएस का केवल बता रहा हूँ दोस्तों, तो अब गणित को मैं ये, ये क्वेश्चन को मैं स्किप कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो इसमें रिजनिंग का भी क्वेश्चन है और साथ ही साथ ये प्रतिशत का क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आ चुका है इसमें। ये है दिशा से संबंधित क्वेश्चन है और ये नेचुरल नंबर जो दिख रहा है ये भी रिजनिंग का है और ये क्रय विक्रय से संबंधित क्वेश्चन है। और ये आप जो देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, ये है कार्य और दिन से संबंधित क्वेश्चन है। और ये प्रश्न नंबर सत्रह आयु से संबंधित प्रश्न है। अब देखते हैं प्रश्न नंबर अठारह। तो प्रश्न नंबर अठारह में क्या है, संघीय क्षेत्र के दिन प्रतिदिन का शासन कौन देखता है? दिन प्रतिदिन का शासन कौन देखता है? तो दोस्तों इसका दिन प्रतिदिन का शासन देखता है उप राज्यपाल। जो संघीय क्षेत्र होते हैं, जैसे जो होता है संघीय क्षेत्र, तो उनका जो दिन प्रतिदिन का शासन कौन देखता है? उप राज्यपाल देखता है। इसमें प्रश्न नंबर उन्नीस, उन्नीस में क्या है कि सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का शतक किस शहर में पूरा किया? दोस्तों ये क्वेश्चन पुराना हो गया क्योंकि ये क्वेश्चन जो है 2011 का एग्जाम हुआ तो 2011 के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन तैयार हुआ था, ये उस समय का ये Current Affairs है। तो फिर भी जान लेते हैं, तो ये इसका आंसर क्या होगा, बी, ढाका में सचिन तेंदुलकर ने अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट शतक को पूरा किया था। तो क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ है? महात्मा गांधी का जन्म हुआ है पोरबंदर। आप पोरबंदर में जानते ही होंगे दोस्तों, पोरबंदर में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ है। और आज है दो अक्टूबर। तो दो अक्टूबर को कब मनाया जाता है? गांधी जयंती के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन की पुकार ब्रिटिश को कब दी गई थी? तो इसकी जो पुकार है वो सी ऑप्शन सही है, 1942 में इसकी पुकार दी गई थी। मतलब भारत छोड़ो आंदोलन कब चलाया गया था, क्वेश्चन को घुमा दिया गया दोस्तों। भारत छोड़ो आंदोलन को कब स्टार्ट हुआ है? ये 1942 में स्टार्ट हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं बाईसवां, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की है? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कौन की है? मदन मोहन मालवीय ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की है। प्रश्न नंबर तेईस, इंडिया विंस फ्रीडम नामक पुस्तक किसने लिखा है? दोस्तों पुस्तक, ये पुस्तक कौन लिखा है, वो पुस्तक क्वेश्चन कौन लिखा है, तो ये क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन जरूर आता है, तो आप इसके बारे में जरूर याद कीजिए। तो इंडिया विंस फ्रीडम को जो लिखने वाला है वो कौन है? मौलाना आज़ाद। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। दोस्तों भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ कब होता है? एक अप्रैल से चालू होता है। एक अप्रैल से क्यों होता है? क्योंकि एक अप्रैल 1935 को क्या हुआ था? एक अप्रैल 1935 को भारत का जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, 1935 को भारत का reserve of bank, reserve bank of India जो है वो स्थापित किया गया था। तो इस कारण क्या हुआ है, तब से वित्तीय वर्ष प्रारंभ हुआ होता है, एक अप्रैल से स्टार्ट होता है। तो इसमें आया है अगला प्रश्न, तो क्या होता है, एक किलो बाइट कितने बिट्स के बराबर होता है? तो एक किलो बाइट जो है, जो होता है वो एक हज़ार के बराबर नहीं होता, 1024 के बराबर भी नहीं होता, 1048 के बराबर भी नहीं होता। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि इसमें उपरोक्त में से कोई नहीं, कि जो सही आंसर है वो इसमें दिया हुआ नहीं है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, ध्वनि सबसे तेज चलती है, ध्वनि सबसे तेज किस में चलती है? शून्य में, स्टील में, पानी में, हवा में। तो दोस्तों ठोस में सबसे ज़्यादा तेज गति से चलता है, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। तो स्टील में सबसे ज़्यादा तेज गति से वो आगे बढ़ता है। उसके बाद क्या होगा, पानी में। तो वरीयता क्रम जमाने के लिए पूछ सकता है, तो क्या होगा, स्टील में पहला आएगा, उसके बाद पानी में दूसरा आएगा, उसके बाद हवा में तीसरा आएगा, उसके बाद क्या होगा, चौथा। क्योंकि चौथा क्या है, शून्य है में। शून्य में मतलब हवा को गति करने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, तो और वो माध्यम क्या हो सकता है, ठोस, द्रव, गैस हो सकता है, क्योंकि निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हाइड्रोजन बम का सिद्धांत किस सिद्धांत पर आधारित है? दोस्तों हाइड्रोजन बम जो है परमाणु विलयन, जिसे क्या कहा जाता है, न्यूक्लियर फ्यूजन, परमाणु न्यूक्लियर फ्यूजन, परमाणु विलयन। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। इसी के सिद्धांत पर ये परमाणु बम कार्य करता है, क्योंकि उसमें से नाभिकीय संलयन के नाम से भी इसे जाना जाता है। ओसामा बिन लादेन कहाँ मारा गया था? अगला क्वेश्चन है, ओसामा बिन लादेन कहाँ मारा गया था? दोस्तों ये क्वेश्चन पुराना है, फिर भी आप इसे याद रख सकते हो। ओसामा बिन अबोटाबाद में इनकी मृत्यु हुई है। किसका? ओसामा बिन लादेन। ये एक टेररिस्ट थे दोस्तों, इसके ऊपर बहुत सारे इनाम थे। तो इनकी मृत्यु कहाँ हुई है? अबोटाबाद में। अगला प्रश्न देख लेते हैं, N C C एनसीटीसी का अर्थ क्या होता है? एनसीटीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका डी ऑप्शन सही है, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी केंद्र, नेशनल कंट्रोल टेररिज्म सेंटर, इसका फुल फॉर्म है दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर तीस, सीबीआई क्या है? सीबीआई के बारे में आप तो जरूर जानते होंगे। सीबीआई क्या है? Central bureau of investigation, central bureau of investigation. तो क्या हो जाएगा इसका सी ऑप्शन सही है। अगर दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन आपको हिंदी में समझ नहीं आता है और आपको इंग्लिश में याद है तो आप यहाँ से इंग्लिश के जो ट्रांसलेट है उसमें आप देख सकते हो। इसमें लिखा है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो इस तरह अगर आप केंद्रीय निवेश ब्यूरो पढ़ोगे तो आपको शायद अजीब अजीब सा लग सके, तो आप इंग्लिश को ज़रूर देखिए। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट होता है तो ज़रूर को इंग्लिश को ज़रूर देखिए। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखते हैं, भारतीय प्रेस परिषद के प्रमुख कौन है? तो भारतीय प्रेस के प्रमुख जो है वो क्वेश्चन जो है ये उस हिसाब से जो थे दोस्तों वो इनमें से अभी वर्तमान में कोई नहीं है, क्योंकि ये 2011 का क्वेश्चन है, अभी 2018 चल रहा है। तो अभी वर्तमान में बता देता हूँ, भारतीय प्रेस परिषद के जो प्रमुख है वो है चंद्रमौली प्रसाद जी हैं वर्तमान में प्रेस परिषद के प्रमुख। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भारत की गुप्तचर एजेंसी कौन कौन सी है? भारत की गुप्तचर एजेंसी कौन है दोस्तों? इसमें देख रहे हो आप सीबीआई, एनआईए, ऐसा ऐसा देखोगे तो आप इसमें कंफ्यूजन होगा, तो आप इधर इंग्लिश का देख सकते हो। सीबीआई, एनआईए, क्या ये उसका ही उत्तर है? नहीं है, तो इसमें सही उत्तर है उसको मैं डायरेक्ट बताता हूँ, आईबी और रॉ। तो आईबी और रॉ, तो इसका सी ऑप्शन जो है ये सही है दोस्तों। आईबी क्या है? इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो और रॉ एजेंट, आप नाम सुने होंगे रॉ एजेंट, बहुत सारे मूवी में रॉ रॉ एजेंट के नाम से आप नाम सुने ही होंगे। तो ये दो, दो गुप्तचर हैं जो इंडिया में स्थित है। प्रश्न नंबर तैंतीस, Facebook क्या है? तो दोस्तों Facebook क्या है? Facebook क्या है? एक सामाजिक वेबसाइट, जिसे आप हिंदी में क्या कहते हो। अगर ये सामाजिक वेबसाइट आपको हिंदी में समझ नहीं आ रहा है तो इसका फिर से आप इंग्लिश देख सकते हो, क्योंकि उसके क्या कहा जाता है, सोशल नेटवर्किंग, सोशल वेबसाइट। तो इसमें आप कंफ्यूजन नहीं रहोगे। एक बार इंग्लिश को अगर आपको डाउट लगता है हिंदी नाम में तो इंग्लिश को ज़रूर देख लीजिए। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां, यूसुफ रजा गिलानी किस देश के प्रधानमंत्री थे? यूसुफ रजा गिलानी वो थे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे, लेकिन अब बदल गया है दोस्तों। अभी वर्तमान में जो है इमरान खान पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हो गए हैं। तो आप ये Current Affairs जरूर याद रखिए कि जो पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री हैं वो कौन है? इमरान खान। वो कौन है? एक क्रिकेटर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारत के केंद्र केंद्रीय रेल मंत्री कौन है? वर्तमान में केंद्रीय रेल मंत्री कौन है?
इसमें से जो ऑप्शन है इसमें से एक भी नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन 2011 का है दोस्तों। तो अभी वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी हैं अभी वर्तमान में रेल मंत्री। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन छत्तीसवां, मेगो मेमोगेट स्कैंडल विवाद किस देश से संबंधित है? तो दोस्तों मेमोगेट स्कैंडल जो विवाद है वो जो है ऑप्शन बी, वो पाकिस्तान से ही विवादित, तो पूरी तरह से विवादित है दोस्तों। जब ये उस समय था वो बहुत चर्चित रूप में था, लेकिन अभी ये चर्चा में नहीं है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, राष्ट्रीय एंथम मतलब राष्ट्रीय गान को पूरा करने में कितना समय लगता है? तो आप ये क्वेश्चन बहुत सरल है दोस्तों आपके लिए, लेकिन इस ये है बावन सेकंड में। तो दोस्तों ये इस तरह के मत सोचिए कि क्वेश्चन इसी तरह के सरल क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन जो अभी है क्वेश्चन कंपटीशन बढ़ गया है, इसलिए क्वेश्चन जो है टफ तरीके से पूछा जाएगा। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? तो भारतीय रिजर्व बैंक के जो गवर्नर है अभी वर्तमान में उर्जित आर पटेल हैं, वर्तमान में उर्जित आर पटेल हैं। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि उर्जित आर पटेल कौन से नंबर के हैं? तो वो है चौबीसवां नंबर के गवर्नर है अभी वर्तमान में। तो इतनी जानकारी हमें इस रिजर्व बैंक से अड़तीसवां क्वेश्चन तक मिल जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत में योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? भारत अभी वर्तमान में योजना आयोग के उपाध्यक्ष जो है अभी वर्तमान में इस ऑप्शन में से किस कोई भी नहीं है, क्योंकि उसका भी वर्तमान में जो अभी उपाध्यक्ष है वो है राजीव कुमार। राजीव कुमार अभी वर्तमान में योजना आयोग के अध्यक्ष। दोस्तों तो योजना आयोग का नाम नीति आयोग करके बदल दिया गया है। तो योजना आयोग के नाम से आपको कोई भी जगह कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, क्योंकि योजना आयोग का नाम बदल के क्या रख दिया गया है, नीति आयोग रख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह होती है, जो हमेशा के लिए परमानेंट स्थापित होते हैं। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकचालीस, सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब होती है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी जो होती है वो होती है तीन जनवरी को। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, इसका डी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है जोड़ी मिलाने का। ये तरह इस तरह के कूट वाला क्वेश्चन होता है, ये बहुत ही थोड़ा डिफिकल्ट टाइप होता है, इसमें ज़्यादा समय लगता है क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो इसका मैं सीधा आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर होगा सी। तो इसमें क्या हो जाएगा, एनिमी एनी एनिनोमीटर जो है, एनिनोमीटर, एनिनोमीटर को किससे नापा जाता है? हवा का वेग। हवा का वेग इस दोस्तों ये वायुयान में प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ है सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ से क्या नापा जाता है? भूकंप की तीव्रता। और साथ ही साथ इसमें दिया है ऑप्शन डी बैरोग्राफ, बैरोग्राफ में क्या नापा जाता है? दाब। और साथ ही साथ जो माइक्रोमीटर है वो उसमें क्या नापा जाता है? नमी, मतलब आर्द्रता को मापा जाता है। तो इस तरह से इसका सी ऑप्शन सही होगा। दोस्तों एक कूट ना कूट का क्वेश्चन तो जरूर ही पूछेगा, इस समय के SI के पेपर में। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली रेखा को क्या कहते हैं? तो उत्तर उत्तर जो कोरिया और दक्षिण कोरिया दोनों को अलग करने वाली जो रेखा है उसको क्या कहा जाता है? थर्टी एट पैरेलल या थर्टी एट समानांतर के नाम से उस रेखा को जाना जाता है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान जो है देहरादून में उपस्थित है। देहरादून क्या है दोस्तों? एक प्रकार एक क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, साउथ ईस्टर्न कोल फील्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो साउथ ईस्टर्न कोल फील्ड का मुख्यालय है दोस्तों, ये क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ से क्वेश्चन है, ये सीजी का क्वेश्चन है। तो ये बिलासपुर में स्थित है साउथ ईस्टर्न कोल फील्ड का मुख्यालय। गोमर्डा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? दोस्तों गोमर्डा अभ्यारण्य जिला जो है किस जिले में स्थित है? तो वह है रायगढ़ जिले में स्थित है। आपको अभ्यारण्य से एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा, तो आप उसे जितने भी क्वेश्चन बन सकता है अभ्यारण्य से आप उसे जरूर याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, छत्तीसगढ़ राज्य का क्षेत्रफल कितना है? छत्तीसगढ़ राज्य का क्षेत्रफल जो है इसका बी ऑप्शन सही है, तो एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल। ये किसके हिसाब से है दोस्तों? 2011 के जनगणना के अनुसार। तो ये 2021 में चेंज होगा, तो आप इसे अभी रट लीजिए क्योंकि ये 2020 तक ये डाटा आपका काम आएगा। एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे। अगला प्रश्न देख लेते हैं, राज्य विधानसभा के वित्त विधेयक किसके पूर्व अनुमति से प्रस्तुत किया जाता है? तो ये होगा ऑप्शन ए, राज्य के राज्यपाल से अनुमति से ये प्रस्तुत किया जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से कौन सी संवैधानिक एवं सांविधिक नहीं है? तो इनमें से कौन सा संवैधानिक है और कौन इसमें से कौन सा संवैधानिक नहीं है? तो इसमें से चार ऑप्शन दिया है, उसमें से आपको बताना है कि कौन सा संवैधानिक नहीं है। तो दोस्तों ये योजना आयोग क्या है, इसमें कोई संवैधानिक नहीं है क्योंकि इससे संबंधित कोई भी आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में, भारत के संविधान में इसमें कोई आर्टिकल मौजूद नहीं है जो इसको दर्शाता हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचासवां, छत्तीसगढ़ का जो गठन हुआ है एक नवंबर 2000 को हुआ है, तो वो देश का कौन सा नंबर का राज्य बना है? तो दोस्तों वो छब्बीसवां नंबर का राज्य बना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, माना विमानतल रायपुर का नाम क्या है? तो माना हवाई अड्डा है उसका नाम क्या है ऐसा बोला जा रहा है। तो क्वेश्चन दोस्तों इसमें थोड़ा सा डिफिकल्ट हिंदी का प्रयोग किया गया है, शुद्ध हिंदी का प्रयोग। तो इसमें है स्वामी विवेकानंद विमानतल, मतलब स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा के नाम से जाना जाता है माना हवाई अड्डे को।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, एक जनवरी 2012 से छत्तीसगढ़ में कुल जिलों की संख्या कितनी थी? तो दोस्तों एक जनवरी 2012 के जो डेट है उसमें जो छत्तीसगढ़ में कुल जिलों की संख्या 27 हो चुका था। दोस्तों 2012 में नए नए जिला बने हैं, तो कुल मिला के अभी वर्तमान में भी 27 जिला उपस्थित मौजूद है। अभी वर्तमान में नया जिला नहीं बना है। तो खैरागढ़ अभी नया जिला बनने का संभावना जताया जा रहा है, लेकिन अभी बना नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, छत्तीसगढ़ में कौन छत्तीसगढ़ राज्य में पद्मश्री से अलंकृत नहीं है? दोस्तों इस क्वेश्चन 2011 का है, इसलिए मैं फिर से बता रहा हूँ। इसमें से जो चारों ऑप्शन हैं, Phulbasan Bai Yadav, Shamshad Begum, doctor A T Dabke और अनुज शर्मा। दोस्तों इन जब ये क्वेश्चन जारी हुआ था ऊपर के तीनों को, लेकिन अनुज शर्मा को नहीं मिला था, लेकिन अभी वर्तमान में अनुज शर्मा को भी पद्मश्री से अलंकृत हो चुके हैं। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है चौवन, एक अप्रैल 2012 से चेक एवं बैंक ड्रॉप की वैधता अवधि क्या थी? तो ये 2012 के अनुसार है, जो बैंक और बैंक और चेक में जो है बैंक ड्रॉप की अवधि बढ़ा दी गई थी वो है तीन माह के लिए, जारी करने से तिथि से तीन माह बाद तक। अगला प्रश्न देख लेते हैं, केंद्रीय बजट 2012-13 द्वारा सर्विस टैक्स सेवा कर की दर 10% से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दी गई है? तो ये 10% से बढ़ाकर अभी ये दोस्तों इसमें से एक भी ऑप्शन सही नहीं, और आंकड़ा जो है 2012 का और 13 का है, तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा, तो क्वेश्चन को मैं स्किप कर देता हूँ। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पनवा, निम्न में से कौन सी भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है? तो ये 2012 से लेकर के 2017 तक की जो योजना है, तो इसका जो सी ऑप्शन है वो सही है। तो 2012 से लेकर 17 तक, तो दोस्तों कैसे याद कर सकते हो, 2012, 2012 से 2017 तक की जो योजना है वो क्या होगा, पंचवर्षीय, बारहवीं पंचवर्षीय योजना कहलाएगा। और जो, जो तो अभी वर्तमान में कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है? अभी वर्तमान में तेरहवीं पंचवर्षीय योजना चल रही है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर किसकी अत्यधिक वृद्धि को दर्शाता है? तो दोस्तों ये है इसका ऑप्शन जो है बी, सफ़ेद रक्त कोशिका, वाइट ब्लड सेल, जिसे श्वेत रक्त कणिका के नाम से भी जाना जाता है। इसकी अधिकता के कारण क्या होता है, ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हमारे शरीर में हड्डियों की संख्या कुल कितनी है? तो ये बच्चा भी बता देगा दोस्तों, 206 है। तो 206 क्या है, कुल हड्डियां हमारे शरीर में मौजूद होती है। तो अगला क्वेश्चन भी और उससे भी सरल है दोस्तों, दूर संचार में one G, two G, three G and four G में जी का जो आशय है क्या है? तो उसका है जो जनरेशन, तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पैरेलल पोर्ट का इस्तेमाल सामान्यतः होता है, किसमें होता है? पैरेलल पोर्ट का इस्तेमाल प्रिंटर के रूप, प्रिंटर के अंदर ये क्या लगा रहता है, पैरेलल पोर्ट लगा हुआ था।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकसठ। क्वेश्चन नंबर इकसठ क्या है? निम्न में से किसे नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है? तो इनमें से किसके लिए नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया है? भौतिक शास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है, रसायन शास्त्र का नोबेल प्राइज देता है, शांति के क्षेत्र में भी नोबेल प्राइज देता है, लेकिन संगीत के क्षेत्र में नोबेल प्राइज नहीं देता। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। तो इसमें क्वेश्चन आप जरूर देखिए, ध्यान से दीजिए दोस्तों कि उसमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इसमें नहीं पूछा जा रहा है कौन सा नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। तो आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और उसके बाद क्वेश्चन को टिक लगाइएगा। अगला क्वेश्चन है प्रकाश वर्ष है। प्रकाश वर्ष क्या है? प्रकाश एक प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी ही क्या कहलाता है? प्रकाश वर्ष कहलाता है। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से कौन भारत के पूर्वी तट पर स्थित बड़ा बंदरगाह है? तो इसमें सबसे बड़ा बंदरगाह है कौन सा? विशाखापट्टनम। पूर्वी तट पर विशाखापट्टनम स्थित है। तो विशाखापट्टनम कहाँ आता है? विशाखापट्टनम है उड़ीसा में आता है, जिसकी राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है। और भुवनेश्वर के समीप ही क्या है? वुलर द्वीप है, जहाँ जिसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया है अभी? एपीजे अब्दुल कलाम वुलर द्वीप रख दिया गया है। भारत की सबसे छोटी झील कौन सी है? भारत की सबसे छोटी झील कौन सा है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। तो भारत की सबसे छोटी झील जो है वह है चिल्का झील। ये चिल्का झील कहाँ है? उड़ीसा में ही आता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा महासागर जो है वो है आर्कटिक महासागर। तो इसका डी ऑप्शन सही है। तो सबसे छोटा महासागर आर्कटिक है, तो सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर है दोस्तों। तो आप इसे याद जरूर रखिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छियासठ, कौन सा राष्ट्रीय पार्क महान भारतीय एक सींग गेंडे के लिए प्रसिद्ध है? तो, तो ये है Kaziranga national park. Kaziranga national park एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। और दोस्तों ये काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है? ये है असम में स्थित है। असम में काजीरंगा नेशनल पार्क स्थित है। तो दोस्तों एक सींग गेंडे वाले के लिए केवल दो राज्य में पाया जाता है। पहला है असम, जहाँ सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, लेकिन अल्प मात्रा में पश्चिम बंगाल में भी पाया जाता है। तो इतनी बात आपको याद रख लीजिए दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी सेवन। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी सेवन, निम्न में से किस शहर को भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है? तो भारत का सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? बेंगलोर को कहा जाता है। आप इसे, ये क्वेश्चन बहुत ही सरल है, शायद आपको ये याद होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, फरवरी 2012 में एनालिस्का लेक्सी जहाज की भारतीय मछुआरों पर गोली चलाई गई थी। तो एनेलिका लेक्सी किस देश का जहाज है? तो दोस्तों उस समय का ये Current Affairs का क्वेश्चन था, तो ये करंट क्वेश्चन अभी नहीं बनता है, लेकिन इसका आंसर मैं फिर भी बता देता हूँ। इसका आंसर है बी, इटली का जो है ये उस समय एनेलिका लेक्सी जो है वहाँ की जहाज थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आंग सान सू की जो दल है नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी ने किस देश में चुनाव जीता था? तो ये जो चुनाव जीता था वो है म्यांमार। म्यांमार के लिए भी चुनाव हुआ था उस समय, तो उसमें ये जीती थी।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, अभिनव बिंद्रा प्रख्यात खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है? तो ये किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो ये है आपके निशानेबाजी से। दोस्तों ये पिस्टल शूटर है तो क्या करते हैं, ये निशानेबाजी में आते हैं। आप इसी के बारे में बहुत सारी जानकारी एकत्रित आपको होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, द्रोणाचार्य पुरस्कार किससे संबंधित है? द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है दोस्तों खेल प्रशिक्षित से, से संबंधित है। दोस्तों जो खेल प्रशिक्षण देते हैं, जो खेल में जो कोच होते हैं उनको क्या दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार। और जो प्लेयर होता है उनको क्या दिया जाता है? राजीव गांधी पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार और है अर्जुन अवार्ड से क्या किया जाता है, इन प्लेयरों को नामांकित किया जाता है। लेकिन द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है केवल कोच को ही दिया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, 2012 ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? दोस्तों ये तो 2012 का है, तो 2012 को बहुत पुराना डाटा है, तो ये हुआ था लंदन में हुआ था। तो लेकिन अभी जो वर्तमान में 2014 में हुआ है वो क्या कहाँ हुआ है? लंदन बारह दो हज़ार सोलह, जो 2016 में जो अभी आयोजित हुआ था वो हुआ था रियो, ब्राज़ील के रियो में क्या हुआ था, ये London Olympic sorry Rio Olympic के नाम से जाना गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, शक युग वर्ष में शुरू होता है। तो शक जो है युग वर्ष से शुरू होता है। तो ये जो क्वेश्चन है एडी और डीसी से संबंधित है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन का आंसर होगा ए, अंठावन बीसी में क्या होता है, ये शुरू होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 74, सिनागोग किसकी पूजा की जा मतलब पूजा की जगह है? सिनागोग किसकी पूजा की जगह है? तो ये है यहूदी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवेंटी फोर का आंसर होगा ए, यहूदी। यहूदी क्या है दोस्तों? एक मुस्लिमी स्टेट है जहाँ पास सिनागोग की पूजा की जाती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कागज का आविष्कार कहाँ हुआ था? तो दोस्तों कागज का जो आविष्कार है वो चीन में हुआ था। तो इसी कारण दोस्तों चीन में क्या हुआ था, सबसे पहले पुस्तकों में जिल्द चढ़ाने की जो प्रथा है, पुस्तक में जो जिल्द चढ़ाया जाता है वो सबसे पहले कहाँ से सीखा गया है? भारत वालों ने चीन से ही सीखा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो वह है न्यूटन के द्वारा ये प्रतिपादित किया है। दोस्तों आप बचपन में जब छोटे क्लास में थे तो एक बच्चा है जो सोया रहता था और उसके ऊपर क्या होता है, एक सेब आके नीचे गिर जाता था। ऐसी जानकारी आप जरूर सुने होंगे कहानी के माध्यम से। तो दोस्तों वो न्यूटन ही थे, तो आपको पता होगा गुरुत्वाकर्षण की खोज न्यूटन ने ऐसा की है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, टीएनटी मतलब ट्राईनाइट्रोटॉल्यूइन क्या है? तो ये एक विस्फोटक है दोस्तों। ट्राईनाइट्रोटॉल्यूइन का प्रयोग बारूदों में किया जाता है विस्फोट करने में, बड़े बड़े चट्टानों को फोड़ने में किसी और हथियार के रूप में इस ट्राईनाइट्रोटॉल्यूइन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से कौन बी आर आई सी एस मतलब ब्रिक्स का सदस्य नहीं है? तो इसमें होगा दक्षिण कोरिया, लेकिन को दोस्तों दक्षिण कोरिया अभी वर्तमान में शामिल हो चुका है। तो दोस्तों ब्रिक्स का पूरा नाम क्या है? ब्राज़ील, ब्राज़ील, राई, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है दोस्तों। साउथ अफ्रीका, साउथ कोरिया इसमें शामिल नहीं है, तो इसका डी ऑप्शन सही होगा। तो ये साउथ अफ्रीका है दोस्तों, साउथ अफ्रीका बाद में शामिल हुआ है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पंचायत में महिलाओं का कितना प्रतिनिधित्व है? तो दोस्तों महिलाओं का आरक्षण जो है इसमें तीस प्रतिशत आरक्षित है। तो पंचायती राज में मतलब जो पंचायत में तीस प्रतिशत जो है आरक्षित है केवल महिलाओं के लिए। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चालीस, तो कबीर पंथियों का धर्म ना, धर्मनगर है, धर्म नगर क्या है दोस्तों? दामाखेड़ा। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। कबीर पंथियों का जो धर्मनगर है वो दामाखेड़ा है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, वैष्णव संप्रदाय के प्रवर्तक वल्लभाचार्य की जन्मभूमि स्थल कहाँ है? तो वह है चंपारण। दोस्तों चंपारण रायपुर में स्थित है और यहाँ पास जो है इसकी चंपारण में ही उनका जन्म हुआ था वल्लभाचार्य का। इसके ऊपर दर्शाने के लिए दोस्तों बहुत ही फेमस मंदिर है वल्लभाचार्य के लिए, आप जरूर जाके देखिए एक बार। अगला प्रश्न है, सरहुल निम्न में से किस जनजाति का प्रारंभिक नृत्य है? तो दोस्तों सरहुल जो है उरांव जनजाति का जनजाति पारंपरिक नृत्य है, तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अमृत धारा जलप्रपात या अमृत धारा झरना किस जिले में स्थित है? तो अमृत धारा जलप्रपात जो है कोरिया जिले में स्थित है, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न जोड़ों में से कौन सा सही नहीं है? तो निम्न में से जो है खुड़िया बांध मनिहारी नदी पर और खूंटा घाट बांध जो है खारंग नदी पर, मिनी बांध बांगो बांध जो है अरपा नदी पर है, तो और बोधघाट बांध इंद्रावती नदी पर। तो इसका दोस्तों सी ऑप्शन जो है गलत है, क्योंकि इसमें क्या पूछा गया है, कौन सा सही नहीं है। तो मिनी माता बांध जो है हसदेव नदी पर बनाया गया है, तो आपको ये याद रखना होगा। और क्वेश्चन को दोस्तों आप जितना हो सके अच्छे से पढ़िए और क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए। इसी नहीं की वजह से दोस्तों क्वेश्चन का आंसर गलत जगह टिक हो जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, बैलाडीला में बैलाडीला से लौह अयस्क निर्यात कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों बैलाडीला से जो है लौह अयस्क को जापान में निर्यात किया जाता है। और दोस्तों जापान इतना उसका यूज़ करता है कि उसको अपने देश के अंदर रखने के लिए जगह नहीं होता लौह को, तो पूरे वो लौह को गला के एक बड़े बड़े चट बक्सों के जैसे आकार में, बड़े ठोस पदार्थों के आकार में रख के उसे क्या रखता है, समुद्र के अंदर उस लोहे को सुरक्षित रखता है, उसको अपने जगह बचाने के लिए, क्योंकि उसका क्षेत्रफल क्या है दोस्तों, काफ़ी कम है। तो इतनी जानकारी हमें इससे मिल जाती है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 86, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा दिए जाने वाला चक्रधर सम्मान किस क्षेत्र से कि, किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका क्वेश्चन नंबर 86 का सही आंसर होगा संगीत एवं कला के क्षेत्र में क्या किया जाता है, संगीत और कला के क्षेत्र में चक्रधर सम्मान दिया जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? दोस्तों सबसे प्राचीन वेद क्या है? ऋग्वेद। आप इसे जरूर जानते होंगे, सरल क्वेश्चन है। प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 82, भारत गैर पहला गैर भारतीय जिसे भारत रत्न दिया गया। तो दोस्तों पहला जो गैर भारतीय है उसे भारत रत्न दिया गया है, वो कौन है? यह है खान अब्दुल गफ्फार खान, जो भारत की नागरिकता नहीं होते हुए भी इसे क्या दिया गया है? भारत रत्न दिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है 89, जैन धर्म इनमें से कौन दो संप्रदायों में विभक्त हुआ है? तो दोस्तों आप जानते होंगे कि इसके जो दो अलग-अलग भागों में विभक्त है जैन धर्म, वो कौन सा है? श्वेतांबर और दिगंबर। दोस्तों जो श्वेत वस्त्र धारण करके घूमते हैं और अपने धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं वे क्या कहलाता है? श्वेतांबर कहलाता है। लेकिन जो नग्न होकर बिना वस्त्रों के अपने धर्म का प्रचार करते हैं वो क्या कहलाता है? दिगंबर ही कहलाता है। लेकिन श्वेतांबर और दिगंबर दोनों किसके हैं? जैन धर्म के ही अनुयायी हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जो आ, किसी चीन बौद्ध यात्री ने, किस चीन बौद्ध यात्री ने हर्ष के साम्राज्य के दौरे पर दौरा किया था? तो वो कौन है? तो वो है वेन, इसका सी ऑप्शन सही होगा। तो इसका सी ऑप्शन सही है। कौन है? वेन सॉन्ग जो है हर्ष के साम्राज्य का दौरा किया था, उसके शासनकाल में वेन शान भारत आया हुआ था। तो झूम क्या है दोस्तों? अब क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, क्वेश्चन झूम क्या है? तो झूम क्या है? खेती का एक तरीका है। झूम की खेती में क्या होता है दोस्तों, जब तक एक खेत है, खेत में तो वर्तमान में खेत तो नहीं बना रहता, लेकिन जैसे ही कोई व्यक्ति है जो क्या करता है वहाँ पास आता है, तो लोग वहाँ पास आते हैं और आने के बाद उस नए नए जगह में क्या करते हैं, वहाँ पास आकर के उस जगह में खेती करते हैं और खेती करने के बाद पैदा करने होने के बाद उपज को यूज़ कर लेते हैं खाना खाने के बाद। लेकिन उस जगह को जला करके उस जगह की उपजाऊ क्षमता कम हो गई है, इस कारण क्या होता था, लोग उस जगह को छोड़ देते थे और दूसरी जगह जा कर के बस जाते थे और वहाँ पास एक वर्ष दो वर्ष खेती करते थे, फिर वहाँ पास छोड़ करके फिर तीसरे जगह में चले जाते थे। इस तरह क्या होता था, जगह बदल बदल कर खेती करना ही क्या कहलाता है, झूम की खेती कहलाता है।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 92। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? दोस्तों निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? प्लूटो। तो दोस्तों प्लूटो को 2006 में ग्रहों की क्षेत्र जो दर्जा मिला है उसको हटा दिया गया, क्योंकि जैसे मान लो ये क्या है? सूर्य, और ये क्या है? कोई अन्य ग्रह है जो क्या है, जैसे अरुण और वरुण, और मान लेते हैं ये है यम, जिसे क्या कहा जाता है? प्लूटो। तो प्लूटो का ये ग्रह है, तो उसका जो काल है वो क्या होता है, परिपथ है वो क्या होता है, अरुण के कक्षक में घुस जाता है। तो इस कारण क्या होता है, इसका कक्षक निश्चित ना होने की वजह से इसे ग्रह के क्षेत्र नाम से बाहर रख दिया गया है और इसे नाम दे दिया गया है बौना ग्रह के रूप में इसे नाम दे दिया गया है। तो बाकी मंगल, बुध, शुक्र ये तीनों ग्रह है, लेकिन प्लूटो क्या है, ग्रह की श्रेणी में नहीं आता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, रसोई गैस किसका मिश्रण है? रसोई गैस है दोस्तों ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण है। प्रोपेन क्या करता है, उसको जलाने में काम करता है, लेकिन ब्यूटेन क्या होता है, गंध देने में उसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों प्रोपेन जो गैस, प्रोपेन जो है ज्वलनशील पदार्थ है, लेकिन उसमें से कोई भी गंध नहीं आता। लेकिन जो कहीं पास गैस सिलेंडर जो है वो लीक ना हो जाए, इसलिए क्या किया जाता है, उस गैस सिलेंडर में क्या भरा दिया जाता है, ब्यूटेन, ताकि जो हमें गैस का जो स्मेल आता है, गंदी बदबू आती है, वो किसके कारण आती है, ब्यूटेन के कारण, ताकि कहीं पास गैस रिस रहा हो तो हमारे नाकों में पड़े और जान लें कि गैस क्या का क्या हो रहा है, रिसाव हो रहा है। तो जानकारी के लिए इसमें ब्यूटेन भरा जाता है, मुख्यतः उसमें प्रोपेन होता है। तो इसका सही आंसर को क्या होगा, ब्यूटेन और प्रोपेन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, केंद्र सरकार के कर राज्यों का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो दोस्तों जो इनकम सोर्स है, राज्य राजस्व का इनकम सोर्स जो केंद्रीय सरकार को प्राप्त होता है, तो उसका जो प्रमुख स्रोत है वो क्या है, आयकर। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सरकारी काम करते हैं जिसका इनकम बहुत ज़्यादा होता है, उनसे क्या वसूला जाता है, इनकम टैक्स। तो इस तरह से आयकर का स्रोत सबसे ज़्यादा है। अगर खनिजों में बात करें तो सबसे ज़्यादा भारत को जो प्राप्त होती है वो किससे होती है, कोयले से। कोयले से सबसे ज़्यादा इनकम प्राप्त होती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95। तो क्वेश्चन नंबर 95 है, radio carbon active radio carbon dating का उपयोग निम्न में से किसकी आयु ज्ञात करने के लिए किया जाता है? तो ये ज्ञात करने के लिए किया जाता है किसके, जीवाश्म के लिए किया जाता है। तो कार्बन डेटिंग क्या है दोस्तों, कार्बन परमाणु क्रमांक छः और उसका परमाणु भार क्या होता है, चौदह, तो जिसे कार्बन चौदह के नाम से भी जाना जाता है। कितना साल पुराना है तो ये आकलन करके बताया जा सकता है। जैसे का सिंधु घाटी सभ्यता की खोज इसी कार्बन डेटिंग के वजह से ही पता चला। अगर इसी सिंधु घाटी सभ्यता में, अगर लोथल में अगर, अगर कोई सिक्का मिलता है तो उसका कार्बन डेटिंग से उसका कार्यकाल निर्धारित कर लिया जाता है दोस्तों। ये पुरातात्विक विभाग द्वारा किया जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, दूध निम्नलिखित में से क्या है? तो दूध में निम्नलिखित में से क्या है, पायस है। तो वो एक निलंबन, अब निलंबन के बारे में जैल और झाग। तो दोस्तों वस्तुनिष्ठ विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न का अलग अलग वीडियो में पार्ट लाते रहता हूँ दोस्तों, उसमें से आप देख सकते हो कि इस एक क्वेश्चन को के बारे में मैं डिटेल से वर्णित किया हूँ। तो इसका सी ऑप्शन सही है। तो दूध क्या है, एक पायस है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 97, कंप्यूटर में इंटीग्रेटेड सर्किट चिप निम्नलिखित की बनी होती है, किसकी बनी होती है? तो वह है सिलिकॉन की बनी होती है, जिसे SI के नाम से जाना जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है 98, एप्पल कंपनी के सह संस्थापक जिसका हाल ही में निधन हुआ था। तो दोस्तों हाल ही में जिसका निधन हुआ था वो तो बहुत पुरानी बात हो चुकी है, तो ये 11 का है लगभग, है ना, क्वेश्चन 2011 का है, तो 8 साल हो गया है उनकी मृत्यु का। तो फिर भी मैं इसको बता देता हूँ, एप्पल कंपनी के सह संस्थापक की जो मृत्यु हुई है उसका नाम क्या है, लैरी पेज। लैरी पेज का उनकी हाल ही में उनकी मृत्यु हुई थी। एप्पल जो है दोस्तों बहुत बड़ी फेमस कंपनी है जिसका बहुत सारे गैजेट आप ज़रूर देखे होंगे। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से इनमें से मुंबई के किस स्थान पर 26/11 को हमला नहीं हुआ था? दोस्तों 26/11 के नाम से बहुत ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आता है, तो बहुत ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आता है। तो क्या होगा इसका जो है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल में अटैक हुआ था, ताजमहल होटल में भी हुआ था। दोस्तों ताज होटल है ना, ताजमहल नहीं, ताज होटल में क्या हुआ था, अटैक हुआ था। चावड़ा हाउस में भी अटैक हुआ था, लेकिन झावेरी बाजार में क्या हुआ था, अटैक नहीं हुआ था। तो इसका डी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों क्वेश्चन में फिर से ध्यान दीजिए, इसमें क्या पूछा है, नहीं हुआ है, नहीं शब्द इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो इस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का दोस्तों अंतिम क्वेश्चन है, सौवां नंबर का क्वेश्चन। तो देख लेते हैं, भारत के दो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन कौन से हैं? तो भारत के दो सर्वोच्च वीरता पुरस्कार जो है परमवीर चक्र और अशोक चक्र है। तो दोस्तों परमवीर चक्र कब मिलता है? परमवीर चक्र जो है व्यक्ति जब जो सैनिक है, सिपाही है, जो अपनी ड्यूटी के दौरान जब किसी युद्ध में लड़ते हुए पराजित हो जाता है, सॉरी वीर लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त होता है, तो परमवीर चक्र उसे प्राप्त होता है। और साथ ही साथ व्यक्ति को और अच्छे कार्य करने के लिए क्या मिलता है, अशोक चक्र मिलता है। तो दोस्तों इस तरह मैं आप सामने प्रीवियस ईयर के SI से संबंधित पूरे 100 क्वेश्चन को प्रस्तुत किया हूँ, जो क्वेश्चन क्या है 2011 से है, और इसका ओरिजिनल पीडीएफ आपके सामने मैं रख दिया हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप डेली का करंट का जो है फिजिकल की तैयारी करते रहिए और साथ ही साथ लिखित का रिटर्न पेपर की तैयारी भी करते रहते हैं। और मैं दोस्तों अगर मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा है तो ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर चैनल आपको ये वीडियो आपको लिए यूज़फुल है तो लाइक ज़रूर कीजिए। और मेरे चैनल को अभी तक आप दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किए हों Abhyas online class, तो मेरे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब कर लो। और जैसे ही सब्सक्राइब करोगे क्या होगा, आपके सामने एक नोटिफिकेशन बेल आएगा, उसे ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप तुरंत ही देख सकेंगे। दोस्तों मैं डेली का Current Affairs का वीडियो लाता हूँ ताकि आप की तैयारी अच्छी हो सके और करंट का क्वेश्चन आपसे बिल्कुल भी ना छूटे, इसलिए मैं करंट का क्वेश्चन डेली लाता हूँ ताकि आप उसे देख सकें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मेरे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद, thank you.